हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट बात करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, नहीं तो मत कीजिए, जैसी आपकी इच्छा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। Hello guys, welcome back to new blog. अभी सुबह के हो रहे हैं नौ और नाश्ता वगैरह हो चुका है। इस समय मई का महीना चल रहा है और धूप जो तेज़ हो रही है बाहर। अभी दस ग्यारह के बाद इतना हवा भी चलने लगता है तो लू लगने लग रहा है। तो है फ़िलहाल चुनाव चल रहा है। चुनाव गांव में तो बहुत ही माहौल, मतलब गांव में भी चल रहे हैं माहौल, लेकिन जो बुज़ुर्ग लोग हैं, जो महिलाएं हैं, जो घर से नहीं निकलती हैं, जिनके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन नहीं है, तो उनको चुनाव के बारे में कोई जानकारी नहीं है। कई लोगों से मैं बातचीत किया है गांव में बुज़ुर्ग, उनको ना तो किसी भी पार्टी का manifesto पता है, manifesto जो कि घोषणा पत्र होता है, जो वादे करती है सरकार चुनाव से पहले कि हम ये चीज़ें करेंगे। गांव में बहुत लोग को इसके बारे में नहीं पता है। मैं पिछले वीडियो में भी बात किया था कि नहीं पता है। अब गांव में जो पार्टी के कार्यकर्ता लोग भी हैं, उतना ये लोग एक्टिव नहीं हैं। किसी भी पार्टी में नहीं करना चाहता हूँ, सभी पार्टी का यही हाल है कि बस चुनाव का प्रचार ऐसे गांव में जो मेन सड़क है निकल जा रहे हैं, घर घर नहीं जा रहे हैं, किसी से मिल नहीं रहे हैं। तो आदमी जो नहीं सोशल मीडिया पे उसको कैसे पता चलेगा कि कौन सी सरकार का क्या चीज़ है, क्या बात है। तो दोस्तों मैं यही कह रहा था कि जो पार्टी के कुछ या जो चुनाव के कार्यकर्ता लोग हैं वो लोगों तक उतना अवेयरनेस नहीं फैला पा रहे हैं। और जो चुनाव का जो प्रचार प्रसार जैसे शहरों में देख रहे हैं आप, बहुत जगह होर्डिंग लग रही है, ये है हमारा, ये घोषणा है, ये चीज़ें हैं, वैसा गांव में कहीं देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं गांव के कुछ, मतलब बुज़ुर्ग को छोड़ दीजिए, कुछ ऐसे जो तीस से चालीस साल के बीच के लोग हैं जो इतना एक्टिव नहीं रहते हैं, वो लोग भी कुछ नहीं जानते। बस उनको जो बाहर से कहीं कहीं लोग जो इधर उधर का सुना दे रहे हैं, जैसे व्हाट्सएप पे ऐसी चीज़ें, तो लोग उन चीज़ों पे विश्वास कर ले रहे हैं ज़्यादा से। उनको एक्चुअल चीज़ जो वास्तविक चीज़ें हैं वो नहीं पता है। तो इस समय चुनाव का ये हाल है गांव वाले इलाके में। अब शहर में तो जो काफ़ी ज़्यादा लोग पढ़े लिखे और ऐसे लोग हैं जिनको पता है, वहाँ मीडिया भी लगभग लगभग हमेशा जाती रहती है, अवेयरनेस और होर्डिंग वगैरह से हो रहा है, लेकिन गांव में ऐसा नहीं देखने को मिल रहा है। अगर आप लोग गांव से हैं तो अपने आसपास पूछिए क्या स्थित है क्या नहीं स्थित है, क्योंकि जो युवा हैं वही थोड़ा सा अवेयरनेस फैला सकते हैं चुनाव के बारे में। बहुत लोग चुनाव नहीं, चुनाव को एकदम हल्के में ले लिए हैं। उन कहते हैं कि हम वोट नहीं देंगे, हमारे वोट से क्या फ़र्क, लेकिन वोट आपके एक वोट से फ़र्क पड़ता है, बहुत फ़र्क पड़ता है। आपका एक वोट डिसाइड करता है कि कौन इस देश का पीएम होगा और कौन पाँच साल देश को चलाएगा। तो हर एक वोट की वैल्यू है, इसको हमें समझना चाहिए। और यही हम ही लोग युवा जो हैं वो ही गांव में अपने आसपास पड़ोस में लोगों को बातचीत करके उनको ये सारी चीज़ें समझा सकते हैं। अब अपने आसपास अगर गांव में आप हैं, अगर इसमें हैं तो ज़रूर अपने आसपास पड़ोस में लोगों से पूछिए, उनकी राय लीजिए। ऐसा नहीं मतलब एक तरफा बात कीजिए, दोनों जो आपका है सभी पार्टियों का बात कीजिए, उनको समझाइए कि ये चीज़ें इनकी हैं, ये चीज़ें इनकी हैं, और उन पे छोड़ दीजिए कि वो क्या डिसीजन लेंगे। ये तो उनकी जो डिसीजन होगी कि वो वोट किस पार्टी को किसको देगा, जो उनकी इच्छा होगी। लेकिन उनको एक अवेयरनेस फैलाना बहुत ही ज़रूरी है। काफ़ी लोग नहीं जानते, मेरे ही घर में जो बाबा हैं और सारे लोग हैं वो अभी तक नहीं जान रहे थे बहुत सारी चीज़ें, तो मैंने उनको बताया, उनको manifesto के बारे में बताया, उनको सारी चीज़ें सारी पार्टियों के बारे में कि कौन चुनाव लड़ रहा है, कौन पीएम उम्मीदवार है, कौन नहीं है, तो ये सारी चीज़ें मैंने बताया तो उनको थोड़ा बहुत जानकारी हुई। ऐसे बहुत सारे बुजुर्ग लोग हैं, महिलाएं हैं, उनको नहीं पता। तो अगर आप एक थोड़ा सा पढ़े लिखे हैं तो ये चीज़ें आप ज़रूर गांव में बताइए, अच्छे से समझाइए उनको। अगर मतलब एक तरफा बात ना करके, मतलब सारी सभी चीज़ों को लेकर कि उनको ना लगे कि आप किसी पार्टी का प्रमोट कर रहे हैं या किसी पार्टी की तरफ से बोल रहे हैं, तो ऐसा करके हम लोग अवेयरनेस फैला सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करना बहुत ही ज़रूरी है। फ़िलहाल चार चरण का तो चुनाव हो चुका है, अभी पाँचवा चरण, छठवां और सातवां चरण है, तो तीन चरण बाकी हैं। अब देखते हैं तीन चरण में कितने लोग, अभी मेरे यहाँ चुनाव नहीं हुआ है, शायद छठवें चरण में, हाँ छठवें चरण में होने वाला है। तो तैयारी यहाँ भी लोग एक्टिव हैं जो चुनाव पे उम्मीदवार लोग हैं, लेकिन शहर शहर में ऐसे जो कस्बे हैं वहीं वहीं तक हैं, गांव में उतना उन लोग का आना जाना अभी तक नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फ़िलहाल मौसम भी बदल रहा है, अब देखिए सरकार का क्या रवैया है, सरकार क्या होगी, तो आने वाले चार जून को ही पता चलेगा। फ़िलहाल वीडियो में यही बात करनी थी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी, आप लास्ट तक देख रहे हैं तो अपना कमेंट ज़रूर छोड़ें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। थोड़ा सा ये वीडियो थोड़ा सा ब्लॉग से हटके हो गया, लेकिन अगर हम सोशल मीडिया पे हैं, अगर हम नहीं अवेयरनेस फैलाएंगे तो कौन फैलाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बने रहें। Thank you.